मीडिया में सबकी आवाज को समान महत्व होना चाहिए लेकिन हम आप ये जानते हैं कि मीडिया में महिलाओं के मुद्दों को, महिलाओं के सहवाग को, उनकी आवाज को कितना महत्व मिलता है श्रमजीवी महिलाओं के मुद्दे, आदिवासी महिलाओं के मुद्दे, दलित महिलाओं और मुसलिम महिलाओं के मुद्दों को कितनी जगह मिल पाती है मैं एक महिला सामाजी कारेकरता होने के नाते इन महिलाओं के संग काम करती हूँ काम करते समय, मीडिया के उपर जब मैंने सूचा, तब ये सारे सवाल बेचैनी से मेरे मन में उभर उठे बिहार ये से प्रदेश में तो और भी महिलाएं मीडिया में काफी कम काम करती हैं जो काम भी करती हैं उनको मुखर होने का मौका नहीं मिलता है क्योंकि अखवारों में संसनी खेज खपरे ज़ादा चपती हैं, या मीडिया में भी संसनी खेज बाते ज़ादा उठाई जाती हैं ताकि मीडिया को आमदनी हो पिछले 10 सालों में, आप देखेंगे, तो आपको लगेगा कि मेडिया के भीतर तो बड़ बड़ी क्रांति आ गी आगी। अब स rugby Nou harina ही महिलाएं लेकिन आप बीतर जाएं और इसके पह में जाएं तो आपको लगेगा- वे वीडिया की जडूरत है। तो उनको वैसे काम दो जिनको आसानी से करें, वो बड़े काम कर पाएंगी कि ये भरुसा भी तक उनको आया लिए। तो अभी जो वाजार है, जो इसमें खबरें बिक रही हैं, तो इसमें मीडिया वैसी खबरों को तरजी जादा देता है, जिन जो खबरें उनके बेचने लाएंगे हैं, इसके महिला मुद्बों में भी अगर आप देखें कि वैसे मुद्बे जादे हैं, जो थोड़ा सिल्सम से खबर निकली थी, जिसमें था कि एक बेटी ने अपने बाप की हट्या तो ये बड़ा संसनिक है, जब हम लोग उस खबर के आंकलन में गए, जब खबर को हम लोगों ने देखा, तो दरसल बाप ने बेटी के साथ पलतकार करने की कोशिस की थी, लेकिन खबर की हेडिंग से ये नहीं लग रहा था, तो हम ये बिलकुल हम ये महिसोस करते हैं कि मेडिया के भीतर भी, जो समाज भी महिलाओं की भूनी का है, वो रिफलेक्ट करता है, मैं बल्कि ये खाऊंगी कि मेरा जो आंकलन था, उसमें मेडिया भी कई जगा जेंडर वाइस्ट है, तो हम कह र है, गायर शादिशुदा है, ये सारी बाते आपको हेडिंग से पढ़के चली जाएंगे. मीरा जी, क्या समाधान होगा इसका? मीडिया में भी महिलाओं को आरक्ष्र मांगना होगा, आगे आना होगा, सहमना पुरुस वर्क के साथ कंदे से कंदे मिलाकर के लिए इसके लिए लड़ना होगा, संगर्स करना होगा, और जब महिलाएं काफी संख्या में मीडिया में आएंगी, तो सामनती मौहौल अपने कि वास्ता कायम करता होगा, पर महिला मुद्दो पर सिर्फ महिलाई की अखबार में इसको जगह मिले, इसके लिए जो जनसंगठल है उनको भी लड़ाई लगनी होगा, और ऐसी खबरों को लेना होगा, इसमें ये पता चले कि महिलाई किस तरह की संगर्श करें, परकि महिला कि आरक्षन से समंदित सवाल भी या फिर उनके रोजी रोटी से जुड़े मस्यों, तो इसके लिए दोनों तरफ से दबाओ करना चलिए, समाज की तरफ से भी, और जो भीतर जो लोग हैं, जो समस्ते हैं कि ऐसी खबरों को तरजी मिलनी चाहिए, तो इसके लिए उसको समेधनशील बनने की, ताकि लोगतंत्र को पुष्टी मिले और वो मजबूत हो, मुझे पूरी उमीद है कि मीडिया में महिलाओं के संख्या बढ़ेगी और उनके मुद्दों को जगह मिलेगी और सही तरीके से, जंडर समेधनशील तरीके से उनके मुद्दों को उठाया जाएगा, मैं वर्षा बिहार से इंडिया अनहर्ड के लिए